Facebook Analytics, देखिए फेसबुक सभी लोग जानते हैं क्या है, एक Social Media प्लेटफॉर्म है। Social Media प्लेटफॉर्म कहने का मतलब क्या है कि जहां पे सोसाइटी के लोग एक दूसरे से जो है कनेक्ट हो सकते हैं, फोटोज़, वीडियोज़ या फिर कोई स्टेटमेंट जो है वो शेयर कर सकते हैं। तो ये क्या है, social media platform for connecting people, family, friend, classmate, colleagues. यानी कि आप अपने क्लासमेट से, अपने अगर जॉब करते हैं तो आप अपने कलीग से, अपने दोस्तों से, अपने परिवार से, अपने दूर दूर के लोगों से जो है आप उनके थॉट्स को पढ़ सकते हैं, उनके व्यूज़ को, उनके पोस्ट को, उनके वीडियोज़ को, उनके जो है फ़ोटोज़ को देख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और उनके कमेंट कर सकते हैं। क्लियर। तो ये जो फेसबुक Social Media प्लेटफॉर्म है ये फाउंड हुआ था फरवरी 2004 में। अब जो है ये जो पहले फेसबुक इनकॉर्पोरेशन थी, अब जो है इसका नाम बदल के मेटा कर दिया गया है, मेटा प्लेटफॉर्म, मेटा इनकॉर्पोरेशन हो गया है। पहले क्या था, फेसबुक इनकॉर्पोरेशन था। जो आपने व्हाट्सएप देखते हैं, व्हाट्सएप भी क्या है, वो फेसबुक का ही हो गया है अब। तो आप देखते होंगे जब भी व्हाट्सएप खोलते हैं तो वहाँ पे आता है मेटा, तो मेटा हो गया है। क्लियर। तो पहले फेसबुक इनकॉर्पोरेशन था, अब जो है मेटा प्लेटफॉर्म इनकॉर्पोरेशन हो गया है। The Facebook incorporation is an American multinational technology. तो ये जो फेसबुक इनकॉर्पोरेशन थी ये अमेरिकन मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी है और इसके सीईओ कौन है, मार्क जकरबर्ग, सभी लोग जानते हैं। और हेडक्वार्टर कहाँ है, यूएस में है। क्लियर। तो अब बात कर लें कि Facebook Analytics क्या होता है। देखिए Facebook Analytics अभी तक आपने जितने भी एनालिटिक्स पढ़े social media and web analytics में, एनालिटिक्स का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे आप डेटा को एनालाइज करते हो और उसका यूज़ करके आप जो है डिसीजन मेकिंग्स करते हैं। तो Facebook Analytics क्या करता है, ये फेसबुक इनसाइट प्रोवाइड करता है, यानी कि फेसबुक के बारे में ज़्यादा डिटेल जो है डीप नॉलेज प्रोवाइड करता है। अगर आप जो है फेसबुक यूज़ करते हैं, आपने कोई पेज क्रिएट किया हुआ है या फिर आप फेसबुक पे ऐड शो करते हैं, तो उन दोनों के केस में आपको जो है Facebook Analytics का ज़रूरत पड़ता है। यानी कि आपके पेज को कितने लोग देख रहे हैं, आपके पेज को या फिर आपने कोई पोस्ट किया तो उसको कितने लोगों ने लाइक किया, कितने लोगों ने कमेंट किया, कितने लोगों ने शेयर किया। क्लियर। आपके एड्स हैं तो एड्स कितनी बार लोगों को दिखाया गया, यानी कि जब भी आप एफ बी पेज ओपन करते हो तो उसमें जो भी कंटेंट आपको शो होता है ना उसको इंप्रेशन कहते हैं। तो कितना इंप्रेशन आया है, कितने लोगों ने आपके ऐड को देखा लेकिन उस पर क्लिक नहीं किया, कितने लोगों ने ऐड को देखा उस पर क्लिक भी किया है, आपके पोस्ट को कितने लोगों ने देखा लेकिन कोई भी रिएक्शन नहीं दिया। तो ये सारा डेटा जो है आपको जो है Facebook Analytics के जरिए पता चल सकता है। अभी हम लोग क्या है एज ए जनरल अगर यूज़र की बात करें तो हम लोग क्या है फेसबुक खोलते हैं, स्क्रॉल करते रहते हैं, जो फोटो अच्छी लगी, जो वीडियो अच्छा लगा उसको देख लिया, नहीं तो स्क्रॉल कर रहे हैं तो स्क्रॉल कर रहे हैं लेकिन वो इंप्रेशन बनते चला जा रहा है। क्लियर। तो ये पूरा डेटा जो है वहाँ पे Facebook Analytics के जरिए जो पेज ऑनर है या फिर जो एड एड दिखा रहा है फेसबुक पे वो पूरा एनालाइज कर सकता है। तो यहाँ पे क्या है पेज इनसाइट, यानी कि अगर आप एफ बी पेज बना के रखा है आपने तो आपको अपने पूरे पेज के बारे में कि पेज के व्यूज़ क्या हैं, पर डे कितना व्यूज़ आ रहा है, किस एज ग्रुप के लोग हैं, ये पूरा आपको पता चलेगा कि 18 से 24 के लोग देखते हैं या फिर चालीस से पचास एज के लोग देख रहे हैं। क्लियर, किस डेमोग्राफिक के हैं, इंडिया से देख रहे हैं, पाकिस्तान से देख रहे हैं, बांग्लादेश से देख रहे हैं या फिर यूएस से देख रहे हैं। ऑडियंस का पूरा डिटेल जो अभी बताया। इसी तरीके से एड्स मैनेजर होता है, जहाँ पे अगर आप एफबी पे एड शो करते हो तो आप अपने ऐड को भी मैनेज कर सकते हो। क्लियर, तो FB analytics tool shows how the FB page is performing. तो FB Analytics क्या है, Facebook Analytics जो टूल्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट जो है यहाँ पे ऑनलाइन टूल्स आपको मिलेंगे, तो वो आप कैसा आपका एफबी पेज परफॉर्म कर रहा है उस चीज़ को जो है हेल्प करते हैं एनालाइज करने में। जैसे कि आप ये जो स्क्रीन देख रहे हैं तो ये क्या है, ये एक FB Analytics का ही पेज है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके पेज पे लाइक्स कितने आए, जैसे one lakh thirty seven thousand six hundred sixty three, eight fifty nine जो है न्यू पेज लाइक हैं। पोस्ट रीच यानी कि आपने कोई पोस्ट किया है, अपने उसमें जो है कोई जो है वीडियो या फिर जो है आपने कोई कमेंट लिखा है तो वो कितने लोगों तक पहुंचा है, इंगेजमेंट कैसा है, लोग इंटरेक्ट कर रहे हैं, कितने कमेंट है, कितने लाइक्स हैं, कितने शेयर हैं, कितने जो है पोस्ट क्लिक हैं, ये सारी चीज़ें जो है वहाँ पे आपको जो है इस Facebook Analytics के जरिए आप पता कर सकते हैं। क्लियर, तो नेक्स्ट टॉपिक है Facebook Analytics टूल। तो बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं जिसका यूज़ करके आप जो है फेसबुक का डेटा जो है एनालाइज कर सकते हैं। जैसे फेसबुक बिजनेस स्यूट ही है जो कि फेसबुक द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, जहां पे आप मैसेज, एडवर्टाइजिंग, शेड्यूलिंग, पोस्टिंग, ये सारी चीज़ें जो है आप फेसबुक पे, टोटल फेसबुक को यहाँ पे आप जो है मैनेज कर सकते हैं। वहीं पे दूसरा मेथड है क्रिएटर स्टूडियो। ये क्या है, ये जो लोग कंटेंट क्रिएट करते हैं ना, जैसे वीडियो क्रिएट कर रहे हैं, तो उनके लिए जो है यहाँ पे क्रिएटर स्टूडियो होता है, वहाँ से जो है अपने पूरा जो है वीडियो को ये लोग मॉनिटर कर सकते हैं। फेसबुक इनसाइट के नाम से भी आता है, तो ये क्या है, यहाँ पे खासकर जो है अपने यूज़र इंटरेक्शन को ट्रैक करना है आपको, तो फेसबुक इनसाइट का यूज़ आप कर सकते हैं। जैसे कितने पेज व्यूज़ आए हैं, कितने लाइक्स आए, कितने शेयर्स हुए, कितने कमेंट्स आए, ये सारी चीज़ें जो है आप यहाँ से पता कर सकते हैं। इसी तरीके से हूट सूट है, ब्रांड 24 है, ब्रांड वॉच है, ये सब क्या है, ये एनालिटिकल टूल्स है, यानी कि इनका यूज़ करके जो है आप अपने पेज को, अपने वीडियोस को जो है आप एनालाइज कर सकते हो कि कितना व्यूज़ आया है, कितना इंप्रेशन आया है, कितने लाइक आए हैं, कितने शेयर आए हैं, किस एज ग्रुप के लोग देख रहे हैं, किस लोकेशन के लोग देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो है आप वहाँ पे एनालाइज कर सकते हैं। तो कौन कौन सी चीज़ें एनालाइज कर सकते हैं, that is called Facebook matrix. तो फेसबुक मैट्रिक्स मतलब कि क्या क्या चीज़ें आप जो है Facebook Analytics का यूज़ करके एनालाइज कर सकते हैं। तो कुछ चीज़ें हैं जैसे कि टोटल लाइक्स, यानी कि कोई आपने पोस्ट डाला है, कोई आपने जो है वीडियो डाला है, कोई आपने जो है फोटो शेयर किया है, तो उस पर टोटल कितने लाइक्स आए हैं आप जो है इसका जो है Facebook Analytics के जरिए आप जो है मेजर कर सकते हैं। रीच यानी कि कितने यूनिक पीपल हैं जिन्होंने आपका कंटेंट देखा है। जैसे कि हम बताएं तो हमारे DWIVEDI GUIDANCE चैनल पे अभी तक पाँच लाख यूनिक व्यूअर्स हैं जो लोग इस DWIVEDI GUIDANCE चैनल पे वीडियोस को देख चुके हैं। लेकिन अब वही चीज़ है ना कि कन्वर्जन कितना है कि पाँच लाख लोग जो है वीडियो देखते हैं, और रिटर्निंग व्यूअर की बात करें यानी कि कितने लोग हैं जो बार बार आ, हमारे चैनल पे आते हैं, तो अगर आपको बताएं तो यहाँ पे दो से तीन लाख ऐसे हैं जो बार बार आते हैं। बार बार यानी कि ये नहीं कहा जा रहा है कि एक ही बार आए हैं वापस चले गए, बार बार जो आते हैं रेगुलर वो दो से तीन लाख के आसपास हैं, और सब्सक्राइबर आप देख ही रहे होंगे इस वक्त की एक लाख के आसपास हैं। तो ये क्या है, ये पूरा एनालिटिक्स है। और ये कैसे पता चलता है, हम जो है Youtube एनालिटिक्स का यूज़ करते हैं। क्लियर, तो इसी तरीके से फेसबुक पे जो भी आपने वीडियो, फोटो शेयर किया है, उसको किस तरीके से एनालाइज करना है वो आप जो है Facebook Analytics टूल का यूज़ कर सकते हैं। तो रीच यानी कि कितने यूनिक पीपल हैं जो कि आपका वीडियो या फिर फोटो उन्होंने देखा है। इंप्रेशन, इंप्रेशन की बात करें तो जब भी आप फेसबुक ओपन करते हो तो जो भी स्क्रॉल करके आपके स्क्रीन पे आ रहा है तो वो सारा कुछ क्या होता है, इंप्रेशन होता है। तो number of time any content from your page और about your page entered a person screen, यानी कि मेरे पेज का कोई कंटेंट आपके फेसबुक पे के स्क्रीन पे कितनी बार आया है तो उसको क्या कहेंगे, इंप्रेशन कहेंगे। यानी कि आपने Youtube खोला तो सजेशन में आ गया आपके DWIVEDI GUIDANCE Facebook Analytics का वीडियो, तो ये सजेशन में आ गया, आपने देखा या नहीं देखा वो अलग चीज़ है, लेकिन आ गया आपके स्क्रीन पे तो वो इंप्रेशन बन गया। इसी तरीके से एंगेज्ड यूजर्स यानी कि कितने लोगों ने आपके वीडियो पे, आपके पोस्ट पे जो है वो क्लिक किया है। स्क्रीन पे आ गया, इंप्रेशन हो गया, लेकिन स्क्रीन पे आने के बाद क्या उस पर लाइक किया, शेयर किया, कमेंट किया या फिर वीडियो को प्ले किया, तो वो चीज़ एंगेज्ड यूजर कहलाता है। इसी तरीके से एंगेजमेंट रेट, एंगेजमेंट रेट का मतलब क्या हो गया कि आपके स्क्रीन पे आया और उसमें से कितने लोगों ने क्लिक किया और कितने लोगों ने क्लिक नहीं किया। जब आप ये कैलकुलेट करते हो तो एंगेजमेंट रेट आ जाता है, यानी कि कितने लोगों ने देखा और कितने लोगों ने क्लिक किया। उसका वीडियो मैट्रिक्स, वीडियो मैट्रिक्स यानी कि जो सेम चीज़ वही है कि वीडियो मैट्रिक्स यानी कि कितने लोगों ने वीडियो देखा, कितने लोगों ने क्लिक किया, कितने लोगों ने लाइक किया, कितने लोगों ने शेयर किया, ये सारा डेटा जो है वीडियो से रिलेटेड है तो क्या हो जाएगा, वीडियो मैट्रिक्स हो जाएगा। लाइक, कमेंट, शेयर, ये सारी चीज़ें है क्या है, फेसबुक मैट्रिक्स होती हैं। क्लियर। अब बात कर ले डेमोग्राफिक, तो देखिए Facebook Analytics में डेमोग्राफिक कहने का मतलब क्या हो गया, डेमोग्राफी होता क्या है, नॉर्मली डेमोग्राफी क्या होता है, पॉपुलेशन से रिलेटेड जो स्टडी होता है ना उसको हम डेमोग्राफी कहते हैं। जैसे कि उनकी इनकम, उनका एज, उनका जो है लोकेशन क्या है, उनका जेंडर क्या है, ये सारी चीज़ें जो स्टडी करते हो पॉपुलेशन की, वो चीज़ डेमोग्राफी कहलाती है। तो Facebook Analytics में डेमोग्राफी क्या हो जाएगा कि जब भी कोई आप एफबी पेज बना के रखे हो या फिर आप वीडियो शेयर करते हो तो उसमें पॉपुलेशन का डेमोग्राफिक क्या है, यानी कि वो किस लोकेशन से आपका वीडियो या फिर आपका पोस्ट देख रहे हैं, इंडिया से, यूएसए से, बांग्लादेश से, पाकिस्तान से, किस एरिया से, लोकेशन। इसी तरीके से एज, यानी कि किस एज ग्रुप के वीडियोस आपके ज़्यादातर देखते हैं या फिर आपके पोस्ट पे, आपके पेज पे जो है किस एज ग्रुप के ज़्यादा लोग हैं, बीस से बीस साल से नीचे के हैं, बीस से तीस के हैं, तीस से चालीस साल के हैं, या फिर ऊपर और भी एज ग्रुप अपना सकते हो। क्लियर। इसी तरीके से आप जेंडर, कि कौन से जेंडर के लोग हैं जो ज़्यादा वीडियोज़ आपके देखते हैं या फिर जो ज़्यादा आपके एफबी पेज पर अवेलेबल हैं, मेल, मेल जो है व्यूवर्स ज़्यादा हैं या फिर फीमेल व्यूवर्स ज़्यादा हैं या फिर ट्रांसजेंडर ज़्यादा हैं। ठीक है, उसी के तरीके से डेस्कटॉप और मोबाइल, यानी कि किस मशीन का, यानी कि किस डिवाइस का यूज़ करके जो है आपके पेज को या फिर आपके वीडियो को देखा जाता है, मोबाइल का यूज़ करके या फिर डेस्कटॉप का यूज़ करके। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, ये क्या है, ये आपको डेमोग्राफी को शो कर रहा है। जैसे अट्ठारह से चौबीस, पच्चीस से चौंतीस, चौ पैंतालीस से चौवालीस, पचपन से चौंसठ, यानी क्या किया यहाँ पे आपको जो है ये पोटेंशियल ऑडियंस साइज दिखा रहा है और जो है आपको यहाँ पे जेंडर एंड एज, ये दोनों चीज़ें आपको यहाँ पे शो कर रहा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं क्या है, मैन और वुमेन का दिखा रहा है। तो जो ब्लू कलर में है वो क्या है, वुमेन है, और जो दूसरा कलर है वो मैन का डेटा शो कर रहा है। तो इस तरीके से जो है Facebook Analytics जो है आपको डेमोग्राफिक का रिलेटेड डेटा शो करता है। नेक्स्ट है Analysing Page Audience, यानी कि पेज पे जो ऑडियंस आते हैं उसको एनालाइज करना। क्लियर। तो जैसे पहला है क्या, पेज विजिट, यानी who at some point came to FB page no matter what is the reason. Page visit का मतलब कि कितने लोग आपके पेज को विजिट कर रहे हैं। पेज ऑडियंस की बात हो रही है, कोई स्पेसिफिक आपने पेज बनाया है, जैसे मैंने ही एक एफबी पेज बना लिया DWIVEDI GUIDANCE, तो DWIVEDI GUIDANCE जो एफबी पेज है उस पेज पे कितने लोग आ रहे हैं, किस रीजन से आ रहे हैं वो मैटर नहीं करता, कितने लोग आ रहे हैं वो काउंट। क्लियर। इसी तरीके से पोस्ट एंगेजमेंट, मैंने कोई एफबी पेज पे पोस्ट किया है तो उस पर कितने लोगों ने रिस्पॉन्ड किया है, या फिर कोई एड पोस्ट किया है तो उस पर लोग कितने लोगों ने जो है रिस्पॉन्ड किया है। पोस्ट एंगेजमेंट, लाइक कर रहे हो, देख रहे हो, शेयर कर रहे हो, कमेंट कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, इंगेज हो रहे हो, तो वो पोस्ट एंगेजमेंट, ये भी एनालाइज करके आप जो है अपने पेज के परफॉर्मेंस को जान सकते हैं। डेटाबेस एंड ईमेल लिस्ट, ये क्या होता है, ये वो लोग होते हैं जिन्होंने आपके पेज से कुछ ना कुछ जो है एक्टिविटी परफॉर्म किया होता है, यानी कि कुछ ना कुछ उन्होंने परचेज किया होता है। अब सपोज कि आप जो है कोई ऑर्गेनाइजेशन है जो कि अपना प्रोडक्ट सेल करते हैं और आपने एफबी पेज बना रखा है, तो कितने लोगों ने आपके उस एफबी पेज के जरिए कोई प्रोडक्ट सेल किया है, उनका data, those who have already bought something. तो ये क्या है, ये पेज ऑडियंस का एनालिसिस होता है। इसी तरीके से आता है Reach and Engagement Analysis. देखिए Reach and Engagement ये क्या है, ये भी पेज एनालिसिस के अंदर ही आ जाता है। रीच यानी कि कितने लोगों तक आपका पेज पहुंचा है, आपने अगर कोई पोस्ट डाला है तो कितने लोगों तक पहुंचा है, that is reach. Number of unique viewer और यूजर्स विजिटेड द पेज और पोस्ट, आपके पोस्ट को या फिर आपके पेज को कितने यूनिक व्यूअर या फिर विजिटर ने जो है विजिट किया है, दैट इज कॉल्ड रीच। तो अब यहाँ पे रोज रीच में जो है कई सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे टोटल रीच, कितने लोगों तक टोटल पहुंचा, फैंस डेली, डेली कितने फैंस आ रहे हैं, फैंस में किस रेट से ग्रोथ हो रहा है, यानी कि डेली सौ सौ फ्रेंड्स आ रहे हैं, एक्टिव यूजर, कितने एक्टिव यूजर यानी कि जो बार बार आपके एफबी पेज पे चले आते हैं, देखते हैं, वीडियोस को देखते हैं, कंटेंट को देखते हैं, तो वो चीज़ क्या है, रीच होता है। ठीक है, तो रीच में दो टाइप के रीच है, एक होता है पोस्ट रीच और एक होता है पेज रीच। पोस्ट रीच यानी कि आपने कोई मैसेज डाल दिया, आपने कोई वीडियो डाल दिया, आपने कोई जो है फोटो शेयर कर दी, तो उस वो जो है फोटो, वो जो वीडियो है, वो जो मैसेज है, वो कितने लोगों तक पहुंचा, that is called post reach, the number of people who saw any of your post at least once. Clear. तो जैसे कि मैंने डाल दिया कि जो aktu mba के क्लासेस हैं वो जो है सेकेंड सेमेस्टर की ट्वेंटी फोर्थ जुलाई से चलेंगी। तो ये क्या हो गया, एक पोस्ट हो गया, इस पोस्ट को मैंने शेयर कर दिया एफबी पे। अब ये जो पोस्ट है ये कितने लोगों तक पहुंचा, that is called post reach. इसी तरीके से पेज रीच, पेज रीच यानी कि जो मैंने एफबी पे DWIVEDI GUIDANCE के नाम से पेज बनाया था वो कितने लोगों तक पहुंचा।
The number of people who saw any content from your page or about your page, including post, stories, ads, social information from people who interact with your page and more. यानी कि पेज रीच में सारी चीज़ें जो उस पेज से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो सारी चीज़ें क्या हो जाती हैं, इंक्लूड कर ली जाती हैं। क्लियर। अब यहाँ पे जो रीच है ये दो टाइप की रीच होती है, एक होता है पेड रीच और एक होता है ऑर्गेनिक रीच। पेड ट्रैफिक और ऑर्गेनिक ट्रैफिक जो आपने पढ़ा है वही चीज़ होती है, पेड रीच और ऑर्गेनिक रीच। पेड रीच यानी कि the number of people who had a paid post from your page enter their screen, यानी कि हमने जो है अपने पेज रीच को या फिर पोस्ट रीच को बढ़ाने के लिए मैंने क्या किया, एफबी पे परचेज कर लिया। तो एफबी ने जो है मेरे पोस्ट पे पोस्ट को या फिर मेरे पेज को जो है अलग-अलग ऑडियंस के फेसबुक पे दिखाने लगे। उसको क्लिक करके जो कोई आएगा मेरे पेज पे या मेरे पोस्ट पे तो वो क्या होगा, पेड रीच। वहीं पे दूसरा है ऑर्गेनिक रीच। ऑर्गेनिक रीच यानी कि number of people who had an unpaid post from your page enter their screen. Suppose करें कि आ, आप जो है मेरा पेज फॉलो करते हैं, आपने क्या किया, आपने किसी और को शेयर कर दिया अपने दोस्त को, तो आपके दोस्त जो हैं वो उस पेज को चले आते हैं, आपने शेयर किया था उस शेयर से जो है वो मेरे पास आ जाते हैं, मेरे पेज पे आ जाते हैं, तो that is called organic reach. यहाँ पे मैंने कोई भी पैसा पे नहीं किया है। तो ऑर्गेनिक रीच भी जो है दो टाइप का होता है, एक होता है वायरल और एक होता है नॉन वायरल। वायरल क्या होगा, the number of people who had any content from your page और about your page enter their screen because their friend likes और फॉलोज योर पेज, यानी कि आपका फ्रेंड जो है कोई पेज या कोई पोस्ट को लाइक किया था उसकी वजह से आप भी गए उस पेज पे, तो ये चीज़ क्या हो जाएगी, वायरल हो जाएगी। क्लियर। जैसे कि होता नहीं कि लोग शेयर करते हैं, वायरल कैसे होता है कि बहुत ज़्यादा शेयर हो रहा है, बहुत ज़्यादा लाइक्स हो रहे हैं तो वायरल हो जाता है। और नॉन वायरल क्या हो गया, the number of people who had any content from your page enter their screen, this doesn't include when someone friend likes और follows your page, engage with a post, share a photo of your page and check it into your page. तो यहाँ पे क्या होता है कि नॉन वायरल में आपने सर्च किया, सर्च करके जो है आप किसी पेज पे किसी पोस्ट पे जाते हो तो वो चीज़ नॉन वायरल हो गई, लेकिन आपके फ्रेंड ने शेयर करके भेजा, आपको किसी दोस्त ने भेज दिया, किसी कलीग ने भेज दिया, तो वो वायरल हो गई। तो ऑर्गेनिक रीच में कहने का मतलब यही है कि ऑर्गेनिक रीच जहाँ पे कोई भी पैसा पे नहीं किया जाता है, जो व्यूअर्स होते हैं वो अपने आप या तो आपके दोस्तों ने शेयर किया होगा उससे पहुंचते हैं या फिर खुद सर्च करके पहुंचते हैं। वहीं पे पेड रीच में क्या होता है कि जो एफबी होता है या फिर जो Youtube होता है वो आपको जो है ऐड दिखाएगा और उस ऐड को क्लिक करके अगर आप पहुंचे तो वो चीज़ पेड रीच हो जाएगा। तो ये डेटा क्या है, ये डेटा भी जो है शो होता है, जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये क्या है, Facebook Analytics में ये दिखा रहा है कि पेड पोस्ट रीच कितना है और ऑर्गेनिक पोस्ट रीच कितना है। तो जो आप देख रहे हैं ब्लू कलर में वो पोस्ट पेड रीच है, वहीं पे दूसरा है कि पोस्ट ऑर्गेनिक रीच है, यानी कि कितने लोग ऑर्गेनिक तरीके से पहुंचे हैं, कितने लोग जो है पेड एडवर्टीजमेंट के जरिए जो है आपके फेसबुक पे पहुंचे हैं। क्लियर। इसी तरीके से दूसरा है एंगेजमेंट एनालिसिस। ये तो हो गया रीच एनालिसिस, जहां पे आपने देखा पेज एनालिसिस, पेज रीच और पोस्ट रीच। वहां पे भी रीच दो टाइप का है, पेड रीच है और ऑर्गेनिक रीच है। अब यहाँ पे क्या है, एंगेजमेंट एनालिसिस है, यानी कि कितने लोग आपके पेज पे आ रहे हैं और वो लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, कमेंट कर रहे हैं, एंगेज हो रहे हैं, बिजी हो रहे हैं। ये नहीं कि आपके पेज को आए देख के स्किप कर दिया, नहीं, आपके वीडियो को उन्होंने देखा, आपके वीडियो को लाइक किया, उस पर उन्होंने कमेंट किया, उसको शेयर किया, तो that is called engagement analysis. तो Facebook engagement is a way To track how your audience is interacting with the content you share, यानी कि आपने एक एफबी पे कोई फोटो कोई वीडियो शेयर की है तो किस तरीके से जो ऑडियंस है वो इंटरेक्ट कर रही है, लाइक कर रही है, शेयर कर रही है, तो वो चीज़ क्या कहलाती है, इंगेजमेंट एनालिसिस कहलाती है। Facebook engagement metrics include likes, comment, share and clicks on your post content. आपने कोई पोस्ट किया, उस पर अगर उन्होंने क्लिक किया तो वो भी इंगेजमेंट होगा, लाइक किया वो भी इंगेजमेंट हुआ, कमेंट किया वो तो इंगेजमेंट हुआ ही, शेयर किया वो भी क्या हो गया, इंगेजमेंट हो गया। क्लियर। तो आप जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये क्या है, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या है, एवरेज इंगेजमेंट, यानी कि कितने लोग लिंक से एंगेज हो रहे हैं, कितने स्टेटस से, कितने फोटो से एंगेज हुए हैं। तो इस तरीके से जो है वहाँ पे डेटा आपको Facebook Analytics में शो होता है। इसी तरीके से Post Performance on FB आता है। Post Performance on FB यानी कि जो आपने पोस्ट किया है, आपने कोई चीज़ वीडियो डाली, कोई फेस फोटो डाला, कोई आपने जो है मैसेज पोस्ट किया है, तो उसकी परफॉर्मेंस क्या है, यानी कि वो कितने लोगों तक पहुंचा, उस पर कितने लाइक आए, उस पर कितने शेयर्स हुए, that is post performance on FB. Outline the performance of a FB post through simple data visualization. तो यहाँ पे क्या होता है कि जो एनालिटिकल टूल होता है, एफबी एनालिटिकल टूल, वो सिंपल डेटा विजुअलाइजेशन करके आपको जो है आपकी एफबी पोस्ट की परफॉर्मेंस के बारे में बताता है कि सपोज कि आपने दो पोस्ट डाले हैं, ठीक है, दो पोस्ट दो फोटो शेयर किए हैं, तो एक फोटो पे 100 लाइक आए, एक फोटो पे 10 लाइक आए, तो ये पोस्ट परफॉर्मेंस शो कर रहा है, यानी कि कौन सा पोस्ट आपका ज़्यादा गया है, कौन सा पोस्ट आपका कम परफॉर्म कर रहा है। One can check the performance of each post. आपने कितने भी पोस्ट किए हो, हर पोस्ट की परफॉर्मेंस आप चेक कर सकते हो कि कितने व्यूज़ आए, कितने लाइक आए, कितने शेयर हुए हैं, कितने लोग उसमें एंगेज हुए हैं, किस एज ग्रुप के जो है आपके कौन सा पोस्ट किस एज ग्रुप के देखा है, ये सारी चीज़ें जो है आप वहाँ पे देख सकते हैं। It include reach, engagement and people talking about the post, यानी कि आपके पोस्ट पे कमेंट कर रहे हो या फिर इंटरेक्ट कर रहे हो, वो सारी चीज़ें जो है यहाँ पे आप Post Performance on FB पे देख सकते हैं। तो Facebook Analytics अगर हम ओवरऑल बात करें तो Facebook Analytics क्या करता है कि जो भी आप पेज बनाते हो या फिर जो भी आप वीडियो फोटो शेयर करते हो, कोई पोस्ट शेयर करते हो, तो उस पर क्या परफॉर्मेंस है, यानी कि उस पर कितने लाइक्स आए, उस पर उस पर कितने शेयर्स हुए, उसका कितना एंगेजमेंट है, कौन से एज ग्रुप के लोग देख रहे हैं, किस लोकेशन से देख रहे हैं, इन सारी चीज़ों को एनालाइज करना ही क्या कहलाता है, Facebook Analytics कहलाता है। और इसके लिए जो है डिफरेंट फेसबुक टूल्स हैं, जैसे बिजनेस सूट हो गया या फिर ब्रांड वॉच हो गया, तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो है ऑनलाइन टूल्स आते हैं, एप्लीकेशंस होते हैं, जिसका यूज़ करके आप जो है फेसबुक पेज को, फेसबुक पोस्ट को एनालाइज कर सकते हैं।
नेक्स्ट है फेसबुक में कुछ तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको पता होना चाहिए। जैसे ए फेसबुक इवेंट, आपने देखा होगा कि आपके जो फ्रेंड्स होते हैं या फिर जो भी आपके फेसबुक पेज पर अटैच होते हैं तो इवेंट क्रिएटेड होता है, यानी कि इस तारीख को ये प्रोग्राम होने वाला, आर यू इंटरेस्टेड, इस तरीके से आता है आपके पास मैसेज, तो दैट इज़ फेसबुक इवेंट। तो ये क्या होता है, is a calendar based resource which can be use to notify user for upcoming occasion. तो यहाँ पे क्या होता है, फेसबुक इवेंट का आप यूज़ कर सकते हो कि हाँ इस इस डेट को जो है ये ओकेज़न होने वाला है, ये इवेंट होने वाला है। तो इससे क्या होता है कि आपके कस्टमर्स को, आपके जो फॉलोअर्स होते हैं उनको इन्फॉर्मेशन न्यूज़ पहुंच जाती है कि अच्छा इस तारीख को ये है, तो एक इन्फॉर्मेशन जो आप यहाँ पे पास ऑन कर सकते हो, ठीक है। कैलेंडर बेस्ड रिसोर्स होता है। Event can be created by anyone and can be open to anyone और प्राइवेट। तो जो इवेंट है वो कोई भी बना सकता है और ये कोई भी ओपन कर सकता है, या फिर अगर आपने सेटिंग में प्राइवेट कर रखा है तो प्राइवेटली जिसको आपने किया है वही ओपन कर सकता है। तो इवेंट कोई भी ओपन कर सकता है, ठीक है। तो इवेंट क्या है, एक तरीके से आप जो है कम्युनिकेट कर रहे हो कि इस तारीख को ये एक्टिविटी होने वाली है, यानी कि you are communicating with your customers. The creator can invite his friend, member of a group और फैन ऑफ ए पेज। तो किसी भी फैन को, किसी भी मेंबर को, किसी भी फ्रेंड को आप जो है इन्वाइट कर सकते हो उस इवेंट के लिए। दूसरा जो इंपॉर्टेंट है फेसबुक में, that is Facebook market place, यानी कि फेसबुक पे एक ऐसा प्लेस होता है जहाँ पे लोग अपने सामान को बाई एंड सेल कर सकते हैं। It is a convenient destination for people to discover buy and sell items. तो फेसबुक मार्केट प्लेस भी एक ऐसा ऑप्शन है, आप देखेंगे तो आपको मिलेगा। People can find what they are looking for by filtering their result by location, category and price. तो जैसे कि आपने OLX देखा है तो सेम OLX में ही कुछ तरह से फेसबुक मार्केट प्लेस भी, जहाँ पे लोग अपने जो है चीज़ों को बेच सकते हैं या फिर खरीद सकते हैं और उसको फिल्टर भी कर सकते हैं लोकेशन, कैटेगरी या प्राइस के according. By listing on market place you can reach buyer where they already are. तो जो कंपनीज हैं वो अपने आप को मार्केट प्लेस पे अगर लिस्ट कर लेती हैं तो इससे क्या होता है, आसानी होता है कि वो अपने आप को सर्च करवा सकें कस्टमर से। वहीं पे तीसरा है फेसबुक प्लेटफॉर्म। आप एक क्या है फेसबुक प्लेटफॉर्म, आप देखते होंगे फेसबुक पे अलग अलग चीज़ें आती हैं, छोटे छोटे ऐप्स होते हैं कि अपना 2020 में आप कैसे, 2025 में, 50 में आप कैसे लगेंगे, क्लिक करिए आपके फेसबुक से डेटा लेता है और आपके बारे में बता देता है। तो ये क्या है, ये थर्ड पार्टी प्लेटफॉर्म होता है। तो ये प्लेटफॉर्म है, यानी कि आप वहाँ पे जाके छोटे छोटे ऐप्स जो है, छोटे छोटे प्रोग्राम क्रिएट कर सकते हैं और जो कंपनी, जो क्या कहते हैं कि यूजर्स होते हैं फेसबुक यूजर्स, उनको आप जो है एंगेज करके रख सकते हो। तो is the set of activities, tools and product provided for third party developer. तो यहाँ पे क्या होता है, फेसबुक प्लेटफॉर्म पे थर्ड पार्टी डेवलपर्स को जो है यहाँ पे प्रोडक्ट या टूल्स पे फेसबुक जो है प्रोवाइड करती है, जिसका यूज़ करके वो कस्टमर्स को फेसबुक पेज को एंगेज कर सकते हैं, फेसबुक फैन को, to create their own application and services that access data on Facebook. तो वहाँ पे देखिए आप जब क्या करते हैं उस, उस प्रोग्राम पे जब आप जो है क्लिक करते हैं तो परमिशन आपसे लेता है कि आपके फेसबुक से डेटा वो लेगा, उसके बाद फिर आपके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता है। तो to create their own application, तो उसको क्या कहते हैं, फेसबुक प्लेटफॉर्म कहते हैं, जहाँ पे जो थर्ड पार्टी डेवलपर्स होते हैं वो अपना एप्लीकेशन जो है यूज़ बना सकते हैं, सर्विसेज दे सकते हैं और वहाँ पे फेसबुक से डेटा एक्सेस करके आपके बारे में वहाँ पे इंफॉर्मेशन देते हैं। तो दैट इज़ फेसबुक प्लेटफॉर्म। तो ये तीन टर्म आप याद रखिएगा, फेसबुक इवेंट जो कि डेट के बेसिस पे ओकेजन होने वाला है, आने वाला है, अपकमिंग इवेंट्स के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। फेसबुक मार्केट प्लेस एक ऐसा प्लेस होता है फेसबुक पे जहाँ पे लोग अपने आप को लिस्ट करके अपने प्रोडक्ट को बाय या सेल कर सकते हैं। वहीं पे फेसबुक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे एक टूल्स टेक्निक्स प्रोवाइड किया जाता है थर्ड पार्टी डेवलपर्स को, जिससे कि वो अपने खुद के एप्लीकेशन या सर्विसेज प्रोवाइड कर सकें फेसबुक का डेटा यूज़ करके। तो दैट इज़ फेसबुक प्लेटफॉर्म। तो ये तीन इंपॉर्टेंट टर्म है फेसबुक से।
Social Campaign या फिर Social Media Campaign. देखिए कैंपेन का मतलब होता है ऑर्गेनाइज्ड सीरीज ऑफ इवेंट्स। यहाँ पे क्या होता है कि आप जो भी सपोज करिए कि एक कंपनी है वो अपने वेबसाइट पे ट्रैफिक यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूअर्स को बढ़ाना चाहती है, तो ये क्या हो गया, उसका ऑब्जेक्टिव हो गया। तो अब ऑब्जेक्टिव हो गया तो उसको अचीव करने के लिए क्या करते हैं वो लोग, कुछ जो है पाँच छः सात आठ जो है एडवर्टीजमेंट्स बना लेते हैं और वही आठ नौ दस जो भी उन्होंने पाँच छः बनाया है एडवर्टीजमेंट, उसको जो है वो अलग-अलग Social Media प्लेटफॉर्म पे एक स्पेसिफिक टाइम पे जो है वो रन करवाते हैं। क्लियर। सपोज है कि एक हफ्ते के लिए जो है जो आठ ऐड हैं नौ ऐड हैं वही जो है फेसबुक, Twitter और Youtube तीनों पे जो है वो ऐड रन करेंगे। तो ये चाहे ये चीज़ क्या कहलाती है, कैंपेन। तो Social Media Campaign क्या हो गया कि जब आप जो अपना कैंपेन है, एडवर्टीजमेंट का कैंपेन है, वो Social Media प्लेटफॉर्म पे जो है रन करते हो किसी स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए, तो that is social media campaign. क्यों करते हो? जिससे कि आपका बिजनेस गोल जो है वो फुलफिल हो सके, अचीव हो सके। तो बिजनेस गोल क्या था, आपने ये माना था कि हमको अपने वेबसाइट पर ट्रैफिक बढ़ाना है, फॉलोअर्स बढ़ाने हैं, तो आपने जो है ये एडवर्टीजमेंट्स रन किया। तो a social media campaign is a coordinated marketing effort to reinforce और assist with a business goal using one or more social media platform. तो आप जो है एक या एक से अधिक Social Media प्लेटफॉर्म का यूज़ करके अपने बिजनेस गोल को असिस्ट करते हो। मार्केटिंग एफर्ट है ये। ये क्या है, मार्केटिंग एफर्ट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप जो है एडवर्टीजमेंट्स चला रहे हो डिफरेंट डिफरेंट Social Media पे, जिससे कि आपका जो बिजनेस गोल है या कि आपको जो है सेल इंक्रीज करना है या फिर अवेयरनेस फैलाना है या फिर ब्रांडिंग करनी है या फिर जो है आपको ज़्यादा से ज़्यादा व्यूवर्स अपने पेज पे लाने हैं, तो उसके लिए जो है आप एडवर्टीजमेंट्स रन करते हो। Allow you to reach your target audience, engage with current and potential customers, create brand loyalty, increase website traffic and drive sale. तो जब Social Media Campaign का यूज़ किया जाता है different different social media platform पे आप जो है बहुत सारे एडवर्टीजमेंट्स दिखाते हैं, तो फिर जो है ये सारे बेनिफिट्स आपको जो है मिलते हैं कि जो आपका टारगेट ऑडियंस होता है उस तक आप पहुंच सकते हो। भाई हो सकता है कि आप जो है सिर्फ Twitter पे जो है एडवर्टीजमेंट दिखा रहे हो, लेकिन आपका जो टारगेट ऑडियंस है वो फेसबुक पे यूज़ कर रहा हो या फिर Instagram यूज़ कर रहा हो। तो जब Social Media Campaign चलाते हो ना, तो आप फेसबुक, Twitter, Youtube सब जगह चलाओगे, तो आपके टारगेट ऑडियंस पे भी पहुंचने की ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस रहेंगे। करंट जो एम्प्लॉय हैं वो आपके साथ एंगेज होंगे, जो पोटेंशियल कस्टमर्स हैं उनके साथ वो आपके साथ एंगेज हो जाएंगे। यहाँ पे ब्रांड लॉयल्टी भी बढ़ेगी, यानी कि बहुत सारा ऐड देखने के बाद एक अंदर जो है परसेप्शन क्रिएट होता है ह्यूमन बीइंग के अंदर कि हाँ ये ब्रांड अच्छा ब्रांड होगा। जैसे कि आप Youtube पे देख रहे होंगे तो लगातार आप जोमेटो का ऐड देख रहे हैं, तो ये क्या है, कैंपेन है, वो खूब सारा ऐड चला रहे होते हैं किसी स्पेसिफिक टाइम पीरियड पे। क्लियर। तो ये जो है मोटिव होता है Social Campaign का। तो Social Media Campaign में क्या होता है, ये campaign is a series of ad sets and ads that aim to accomplish a single objective such as generating lead or increasing the number of app installs. Clear. तो कैंपेन क्या हो गया, ये सीरीज ऑफ एड सेट होता है। यहाँ पे बहुत सारे ऐड जो है एक सीरीज में एक हफ्ते के अंदर दिखाए जाते हैं, और जिसका मेन एम क्या होता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लीड्स को जनरेट करना, या फिर आप सपोज कि आप कोई ऐप बना के रखें तो ऐप को ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपका ऐप डाउनलोड करें, तो इसलिए ऐड चलाया जाता है। जैसे कि आप सपोज करें कि जोमेटो है, तो जोमेटो जो है लगातार हर प्लेटफॉर्म पर, Social Media प्लेटफॉर्म पर दिखा रहा है कि fifty percent off on When you purchase through app, यानी कि जोमेटो के ऐप से आप परचेज करेंगे तो फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा, सिक्सटी परसेंट ऑफ मिलेगा। ये कैंपेन जो है एक हफ्ते तक खूब सारे एडवर्टीजमेंट चलाए गए, तो ये चीज़ Social Media Campaign कहलाएगी। क्यों? क्योंकि उनको जो है अपने ऐप इंस्टॉल्स को बढ़ाना था, यानी कि नंबर ऑफ ऐप जो इंस्टॉल करे वो काउंटिंग बढ़ानी थी। तो ये ये क्या हो गया, Social Media Campaign हो गया। तो campaign contains one or more ad set. यहाँ पे ये होता है इस कैंपेन में कि एक ही ऐड जो है आप बार बार रिपीट कर रहे हो या फिर एक हफ्ते के अंदर बहुत सारे ऐड आप जो है अपने प्रोडक्ट के लिए दिखा रहे हो, ये आप पे डिपेंड करता है। कैंपेन में एक ही ऐड एक हफ्ते के लिए बार बार दिखाओ या फिर एक हफ्ते के लिए ही दिखाना है लेकिन अलग अलग टाइप के एड्स आपको जो है वहाँ पे दिखाना है, तो ये कैंपेन हो गया। तो Social Media Campaign यही चीज़ होता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप क्या करना होता है, आपको अपना Social Media Campaign का गोल सेट करना होगा कि आपको अवेयर करना है, कम्युनिटी बिल्ड करना है, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को जो अपने साथ जोड़ना है, इंगेज करना है उनको, या फिर ब्रांडिंग करनी है। यानी कि आपका एम क्या है, क्यों आप Social Media Campaign करवाना चाह रहे हो। Then choose your social media channels, यानी कि जिस जिस चैनल से आप जो है अपना एडवर्टीजमेंट कराना चाहते हो, Youtube से, फेसबुक से, Instagram से, या फिर कोई जो है LinkedIn से, या आप किस Social Media प्लेटफॉर्म का यूज़ करना चाहते हो अपने Social Media Campaign के लिए। क्लियर? यहाँ पे आपके ऊपर डिपेंड करता है ना कि जो कंपनी है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि वो एक Social Media प्लेटफॉर्म का यूज़ करे या फिर multiple social media platform use करे। क्लियर? उसके बाद have a social media calendar, यानी कि यहाँ पे आपको टाइम और डेट भी सेट करना होता है, यानी कि कब तक आपको सारे ऐड बना लेने हैं, उसके बाद फिर कितने दिनों तक आपको वो ऐड दिखाना है, Twitter पे कब दिखाया जाएगा, फेसबुक पे कब दिखाया जाएगा, या फिर दूसरा से प्लेटफॉर्म है तो वहाँ पे कब दिखाया जाएगा, ये सारी चीज़ें जो है आपको प्लान करनी होती हैं। एंड then जब एडवर्टीजमेंट चल रहा होता है तो आपको जो है ट्रैक भी करना है अपनी परफॉर्मेंस को। यहाँ पे ट्रैक कैसे कर सकते हैं, सबसे पहली चीज़ कि सपोज करके आपने फेसबुक और Youtube दो जगह पे आपने Social Media Campaign के लिए रन किया एडवर्टीजमेंट, तो आपको यहाँ पे ट्रैक ये कर सकते हो कि सबसे ज़्यादा विजिटर्स आ कौन से रहे हैं, फेसबुक से ज़्यादा आ रहे हैं कि Twitter से आ रहे हैं या फिर Youtube से आ रहे हैं। तो उसके बेसिस पर आप डिसीजन मेकिंग ले सकते हो ना कि फेसबुक पे और ज़्यादा, फेसबुक से ज़्यादा आ रहे हैं तो आप फेसबुक पे और ज़्यादा ऐड चलाओगे, या फिर Youtube से ज़्यादा आ रहे हैं तो Youtube पे और ज़्यादा ऐड चलाओगे, तो मतलब कि और इन्वेस्टमेंट उसमें करोगे। तो ये जो है आपको जो है उसमें एनालिटिक्स में हेल्प करता है। तो Social Media Campaign को परफॉर्मेंस को अगर आप मॉनिटर करेंगे तो इससे जो है आगे चल के आप डिसाइड कर सकते हो कि हाँ अब मैं जो है Youtube पे ज़्यादा ऐड दिखाने होंगे क्योंकि Youtube से उस कैंपेन के टाइम पे ज़्यादा व्यूवर्स आए थे। क्लियर? तो Social Media Campaign. इसी तरीके से एक टर्म है Social Network Analysis. देखिए Social Network Analysis कहने का मतलब यहाँ पे ये है कि जो इंडिविजुअल्स हैं किसी भी Social Media प्लेटफॉर्म पे वो किस तरीके से कनेक्टेड हैं उस चीज़ को एनालाइज करना, क्यों कनेक्टेड है, कैसे कनेक्टेड है, उस चीज़ को एनालाइज करना Social Network Analysis कहलाता है। It is also known as network science, is a field of data analytics that uses network and graph theory to understand social structure. तो ये क्या है, इसको हम नेटवर्क साइंस भी कहते हैं, जहाँ पे डेटा एनालिटिक्स का यूज़ किया जाता है और वहाँ पे नेटवर्क और ग्राफ थ्योरी का यूज़ किया जाता है जिससे कि सोशल स्ट्रक्चर को समझ सकें। अब जैसे LinkedIn अगर आपने सुना होगा तो LinkedIn पे क्या है, वहाँ पे जो प्रोफेशनल्स होते हैं, जो जॉब सीकर्स होते हैं, वो अपना प्रोफाइल क्रिएट करते हैं और वहाँ पे जो प्रोफेशनल्स जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो जॉब पोस्ट करता है और जिसको जॉब चाहिए होता है वो वहाँ पे अपने सीवी पोस्ट करता है। तो वो क्या है, इस तरीके से वहाँ पे लोग जुड़े हुए हैं। तो किस तरीके से सोशल स्ट्रक्चर है किसी Social Media प्लेटफॉर्म पे, वो चीज़ Social Network Analysis कहलाता है। It uses different tool, network and graph theory to study the relationship, interaction and communication in a network. यानी कि किसी नेटवर्क में कैसे रिलेटेड हैं एक दूसरे से लोग, उनके बीच में कैसे इंटरेक्शंस हो रहे हैं और क्या कम्युनिकेशन हो रही है, उस चीज़ को एनालाइज करने के लिए नेटवर्क एंड ग्राफ थ्योरी जो है ये डिफरेंट टूल्स होते हैं जो कि Social Network Analysis यूज़ करता है। It characterized network structure in terms of node, individual, actor, people और things within the network and the ties as और लिंक्स, रिलेशनशिप और इंटरेक्शन दैट कनेक्ट देम। तो यहाँ पे क्या होता है कि जो डिफरेंट डिफरेंट पीपल होते हैं किसी नेटवर्क में, वो लोग क्या कहलाते हैं, वो नोड्स कहलाते हैं, और उनके बीच में जो कनेक्शन होता है उसको टाइज या एज या लिंक कहते हैं, जैसे कि आपने पहले भी देखा होगा। अब सपोज करके एक वेबसाइट है, तो आप वेबसाइट पे जाते हैं तो वहाँ पे देखते हो ना कि कुछ और लिंक्स दिए रहते हैं, जैसे उस लिंक को क्लिक, क्लिक करते हैं आप तो दूसरे पेज पे पहुँच जाते हैं। तो जो दो पेज थे वो दोनों पेज क्या हो गए, नोड्स हो गए, और उनको लिंक करने के लिए वो हाइपर लिंक जो डाल दिया जाता है उसको क्या कहा जाता है, एज या टाइज कहा जाता है। क्लियर। तो Social Network Analysis में भी यही चीज़ है, दोनों चीज़ों को, दोनों चीज़ों को एनालिसिस, एनालिसिस किया जाता है और जो है आपके पास डेटा प्रोवाइड हो जाता है कि किस तरीके से वहाँ पे रिलेशनशिप है, कैसे इंटरेक्शन हो रहा है, क्या कम्युनिकेशन हो रहा है। अब सपोज है कि आपके सामने एक एग्जांपल है, in order to build S N A graph. आप सपोज आपको S N A graph, Social Network Analysis graph जो है बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे दो की कंपोनेंट आपको चाहिए होंगे, क्या, एक्टर एंड रिलेशनशिप। यही चीज़ अभी पीछे बताई, नोड एंड एज। तो नोड क्या हो गया, वो एक्टर्स हो गए, अलग अलग पीपल्स हो गए किसी भी नेटवर्क में, और एज क्या हो गया, उनके बीच में कनेक्शन, उनके बीच में इंटरनेट जो है वो चीज़। तो जैसे कि अभी हमने आपको एग्जांपल दिया कि वेब पेज में क्या होता है कि जो है आप एक लिंक से दूसरे लिंक को दूसरे वेब पेज पे जा सकते हो बिकॉज ऑफ द लिंक, तो उसको हम क्या कहते हैं, एस कहते हैं। क्लियर। तो इस चीज़ को एनालिसिस करना ही Social Network Analysis कहलाता है।
Youtube, तो Youtube के बारे में मैक्सिमम सभी लोगों को पता है। YouTube is an American online video sharing platform headquartered in San Bruno California. तो San Bruno California American online video sharing platform है। इससे पहले जो फेसबुक देखा आपने वो भी अमेरिकन वीडियो अमेरिकन ही है। The service created in February 2005 by three former PayPal employees Chad Hurley, Steven Chen and Jawed Karim. तो ये जो Youtube है 2005 में तीन लोगों ने किया था जो कि पेपाल के एम्प्लॉय थे, चैड हर्ली, स्टीव चेन और जावेद करीम। तो was bought by Google in November 2006 for US dollar 1.65 billion. तो उसके बाद जो है Youtube जो है ये खरीद लिया गया था गूगल द्वारा। तो अभी क्या है, ये गूगल के अंडर में है Youtube. तो गूगल ने नवंबर 2006 में 1.65 बिलियन डॉलर यूएस डॉलर में इसको परचेज कर लिया था। Now operates as one of the company's subsidiary. तो और गूगल की एक सब्सिडरी है Youtube. तो Youtube पे ये पता ही आपको कि सभी लोग क्या करते हैं, वीडियो शेयर करते हैं। तो यहाँ पे जो कंपनीज है, मार्केटिंग कंपनीज है, वो अपना चैनल बना के जो है वीडियो शेयर कर सकती हैं।
यहाँ पे जो है एडवर्टीजमेंट्स कर सकती हैं, पेड एडवर्टीजमेंट्स होता है, तो कैसे भी जो है अपना मार्केटिंग कर सकती हैं। इसी तरीके से Twitter है, तो Twitter क्या है, फ्री है। Twitter is an American micro blogging and social networking service on which user post and interact with message known as tweets. तो यहाँ पे आप देखते हैं ना कि उन्होंने ट्वीट किया, इन्होंने ट्वीट किया, तो ये क्या है, ये भी American micro blogging. Micro blogging में छोटे छोटे यहाँ पे लेख लिखते हैं लोग। ब्लॉगिंग मीन्स अपने बारे में लेख लिखना, डायरी लिखना, लेकिन माइक्रो ब्लॉगिंग में छोटा छोटा, क्योंकि यहाँ पे वर्ड लिमिट्स होती है, तो छोटे छोटे जो आप अपनी थे थॉट्स को शेयर करते हो, इन्फॉर्मेशन को शेयर करते हो, दैट इज़ माइक्रो ब्लॉगिंग। तो Twitter वही है। और सोशल नेटवर्किंग सर्विस है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे सोसाइटी के लोग यहाँ पे आसानी से अपने अकाउंट क्रिएट करके यहाँ पे एक दूसरे से इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, ट्वीट कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी जो है कंपनी अपने आप को रजिस्टर करती है। Registered user can post, like and retweet, but unregistered user can only read them. तो यहाँ पे जो रजिस्टर्स लोग होते हैं, जो Twitter पर रजिस्टर किया होगा जिन्होंने, वो उस पोस्ट को लाइक कर सकते हैं, रिट्वीट कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं कुछ नया, लेकिन जो अनरजिस्टर्ड होते हैं वो खाली पढ़ सकते हैं बस। तो ये Twitter है। तो यहाँ पे भी लोग मार्केटिंग जो कंपनीज होती हैं यहाँ पे अपने जो है आईडी को बनाकर एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकती है, चीज़ों को शेयर कर सकती है। इसी तरीके से पिंटरेस्ट है। पिंटरेस्ट क्या है, ये भी एक Social Media साइट है और अमेरिकन इमेज शेयरिंग साइट है। यहाँ पे क्या होता है कि नॉर्मली जो लोग अपना इमेज खींचते हैं, फोटो खींचते हैं, वो पिंटरेस्ट पे जो है शेयर करते हैं। तो ये इमेज शेयरिंग साइट्स एक तरीके से design to enable saving and discovery of information on the internet. तो यहाँ पे जो इनेबल इसको डिजाइन इसलिए किया था ताकि यहाँ पे लोग सेव कर सके और डिस्कवर सके इन्फॉर्मेशन ऑन इंटरनेट और इमेज के फॉर्म में, using image and on a smaller scale animated GIF and videos in the form of pin boards. तो यहाँ पे इमेज, एनिमेटेड जीआईएफ हो गया या फिर वीडियोस के फॉर्म में जो छोटे छोटे वीडियोस होते हैं उसके फॉर्म में यहाँ पे आप डेटा सेव कर सकते हो। तो यहाँ पे भी लोग अपनी चीज़ों को शेयर करते हैं। तो यहाँ पे भी जो मार्केटिंग कंपनीज वो अपना अकाउंट बना के यहाँ पे भी लोगों से कम्युनिकेट कर सकते हैं, अपने ब्रांड को प्रमोट कर सकती हैं इमेज या एनिमेटेड जीआईएफ के फॉर्म में। इसी तरीके से LinkedIn है यहाँ में। तो LinkedIn in an American business and employment oriented online service that operate via website and mobile app. तो ये भी क्या है, अमेरिकन बिजनेस और एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड ऑनलाइन सर्विस है। यहाँ पे क्या होता है कि नॉर्मली जो प्रोफेशनल्स होते हैं, जहाँ पे कंपनीज होती हैं, वो अपने आप को यहाँ पे रजिस्टर करती हैं और जिनको जॉब चाहिए होता है वो अपने आप को यहाँ पे रजिस्टर करते हैं। तो यहाँ पे जो कंपनीज होती हैं वो अपने यहाँ की वैकेंसीज को यहाँ पे पोस्ट करती है कि ये रिक्वायरमेंट है, इतना मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव रिक्वायरमेंट है, ये एक्सपीरियंस है, ये सैलरी मिलेगी, ये सब इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। तो लोग अपना यहाँ पे सीवी पोस्ट करते हैं और इंटरेस्टेड लोग को सेलेक्ट किया जा सकता है। तो LinkedIn जो है एक तरीके से एम्प्लॉयमेंट ओरिएंटेड ऑनलाइन सर्विस है। लॉन्च ऑन मई फिफ्थ 2003, तो 5 मई 2003 को ये लॉन्च किया गया था। The platform is mainly use for professional network and allow job seeker to post their CV and employer to post job. तो यहाँ पे जो है एम्प्लॉयर को हेल्प करता है कि वो अपने जॉब को पोस्ट कर सके और साथ ही साथ जो जो जॉब सीकर होते हैं उनको अपनी सीवी पोस्ट करने में हेल्प करता है। तो ये एक तरीके से जॉब प्लेटफॉर्म हो गया। यहाँ पे लोग कहाँ वैकेंसीज है और कहाँ जो है किनको जॉब चाहिए उसके बारे में इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाती है। तो इसका भी यूज़ कर सकते हैं अपने ब्रांड को प्रमोट करें। इस तरीके से Instagram, तो यहाँ Instagram सभी को आसानी से बताया कि Instagram is an American photo and video Video sharing social networking site. तो यहाँ पे लोग अपने वीडियोस को, अपने फ़ोटोज़ को जो है यहाँ पे लोग शेयर करते हैं। तो Instagram से कोई छुपा नहीं है, सभी को पता है इसके बारे में। तो ये जो केविन सिस्ट्रम और माइक क्रीगर ने इसको क्रिएट किया था और अब ये जो है फेसबुक द्वारा ऑन किया जाता है, यानी फेसबुक ही जो है Instagram को कंट्रोल करता है। अक्टूबर 2010 में इसको लॉन्च किया गया था। तो यहाँ पे भी जो है कंपनीज अपने ब्रांड को, प्रोडक्ट को इमेज के फॉर्म में, वीडियो के फॉर्म में या जो यहाँ पे शेयर कर सकती हैं।